हे दोस्तों, welcome back to my channel garden and nature lover. मैं आई होप आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। सो आज हम बात करेंगे एक ऐसे उन्नत फसल के बारे में जिससे आप कम पैसे लगा के अधिक से अधिक पैदावार ले सकते हैं और अधिक से अधिक इनकम कमा सकते हैं। सो चलिए बात करते हैं parwal ki kheti आप कैसे कर सकते हैं। कृषि में दिन ब दिन इतनी उन्नति होती जा रही है कि parwal ki kheti जैसी खेती भी आजकल हर जगह करना पॉसिबल हो गया है। उन्नत वैरायटी के कारण, उन्नत किस्मों के कारण या मौसम में परिवर्तन इतनी तेज़ी से हो रही है कि किसान अब parwal ki kheti भी आ, सभी एरिया में कर ले रहे हैं। parwal ki kheti पहले हर जगह नहीं होती थी। देखिए आप यहाँ पे कितनी अच्छी पैदावार हुई है और कितने अच्छे फसल है यहाँ पे कि आप भी इस तरीके से ग्रो कर सकते हैं और अर्न कमा सकते हैं।
परवल एक बहुवर्षीय पौधा होता है और इसके अच्छे ग्रोथ के लिए उष्णकटिबंधीय जलवायु या गर्म आर्द्रता वाली जलवायु अच्छी साबित हुई है। छत्तीसगढ़ एक ऐसा स्टेट है जिसमें हर प्रकार का मौसम पाया जाता है। गर्मी के टाइम पे भी धान की खेती की जाती है, तो parwal ki kheti की क्या ही बात करें। तो आप इसकी खेती भी छत्तीसगढ़ में कर सकते हैं। ये आराम से ग्रो हो जाता है। ये बस ज़्यादा ठंड बर्दाश्त नहीं कर पाती है जो पौधा है। इसके अच्छे ग्रोथ के लिए गर्म आर्द्रता वाली, जैसे गर्म आर्द्रता वाली जलवायु बहुत अच्छी साबित होती है, ना कि ठंड का मौसम। परवल बहुवर्षीय पौधा है तो आप इसका तीन से चार साल तक पैदावार अच्छे से ले सकते हैं और बहुत अच्छी इनकम होती है। आप एक बार पौधा लगा के चार साल तक इसकी खेती आप कर सकते हैं एक ही पौधे से। parwal ki kheti के लिए जिस प्रकार मौसम निर्भर करता है उसी प्रकार मृदा भी निर्भर करती है आपके अच्छे प्लांट के ग्रोथ के लिए, अच्छी पैदावार लेने के लिए। parwal ki kheti के लिए अच्छी बलुई दोमट मिट्टी या अच्छे जल निकास वाली मिट्टी ही अच्छी मानी जाती है। अच्छे जल निकास वाले मिट्टी को खुद भी तैयार आप कर सकते हैं। अगर आपके एरिया में अच्छे बलुई दोमट मिट्टी नहीं है तो भी आप parwal ki kheti कर सकते हैं। कैसे? उसके लिए आपको फील्ड प्रिपरेशन करना पड़ेगा, अच्छी मृदा की तैयारी करनी पड़ेगी। अगर आप हेक्टेयर में लगा रहे हैं या एकड़ में लगा रहे हैं, उस तरीके से आप मृदा का प्रिपरेशन कर सकते हैं, मृदा को तैयार कर सकते हैं, क्योंकि इसकी जो जड़ें होती है ज़्यादा डीप रूटेड नहीं होती है, ज़्यादा गहरी नहीं जाती है, शैलो रूटेड होती है, जो फैलने वाले जड़ होते हैं वो होती है।
अच्छे जल निकास वाले मृदा तैयार करने के लिए और बेहतर पैदावार लेने के लिए खेत के जुताई के समय ही डेढ़ सौ से दो सौ क्विंटल सड़ी हुई गोबर की खाद और अस्सी क्विंटल वर्मी कंपोस्ट अच्छे से खेत में जुताई करके मिला देना चाहिए और इस तरीके से अलग-अलग बेड बना लेना चाहिए और बीच में फरो होना चाहिए। बेड से बेड की दूरी आपका ढाई मीटर ही होना चाहिए। सो बात करते हैं parwal ki kheti आप कैसे लगाएं, कटिंग से लगाएं या सीड से ग्रो करें, कैसे आप इसकी जो खेती है
स्टार्ट करें। तो देखिए, परवल की जो खेती होती है बेहतर तरीके से कटिंग से ही ग्रो होती है। मैदानी इलाके में, मैदानी क्षेत्र में आपका जो सितंबर से अक्टूबर का महीना होता है उसी टाइम पे इसका जो कटिंग होता है या इसका जो रूट कटिंग होता है वो लगा लिया जाता है। नर्सरी में पहले से ही तैयार कर लिया जाता है और उसके बाद आप खेत की प्रिपरेशन के बाद, खेत का तैयार होने के बाद आप इस तरीके से लगा सकते हैं। सो देख सकते हैं ये मेरे फार्मर है और इनकी खेती बहुत अच्छे से होती है। हफ्ते में ये दो बार हार्वेस्ट करते हैं। आप देख ही सकते हैं कितनी ज़्यादा परवल हो रखी है। और ये जो आप फ्लावर देख रहे हैं ये फीमेल फ्लावर है। सो बात करते हैं फीमेल और मेल फ्लावर की रेशियो। परवल का जो पौधा होता है डायोशियस प्लांट होता है। जो डायोसियस प्लांट वो होता है जिसमें पुष्प जो होते हैं, मादा और नर पुष्प जो होते हैं अलग-अलग पौधों में पाए जाती है, उसे डायोशियस प्लांट कहता है। जैसे मोनोशियस प्लांट आपका, जैसे कुम्हड़ा हो गया, लौकी हो गया, ये मोनोशियस होता है, एक ही पौधे में नर और मादा दोनों पाए जाते हैं। जो parwal ki kheti होती है, जो परवल का पौधा होता है सॉरी, उसमें क्या होता है ना, मादा फूल और नर फूल जो होता है अलग-अलग पौधों में होता है। सो बात करते हैं parwal ki kheti के लिए मादा और जो नर फूल पौधा होता है, सॉरी जो नर पौधा होता है उसका रेशियो कितना होना चाहिए।
ये नर पौधे का बेड है। parwal ki kheti में हमेशा मादा और नर को अलग-अलग बेड में ही लगाया जाता है। एक एकड़ की बात करें तो आठ अनुपात एक होना चाहिए। आठ आपका मादा पौधे का बेड होना चाहिए और एक बेड जो होता है वो नर पौधे का होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पुष्प को पहले से ही तोड़ लिया गया है। सूर्य निकलने से पहले ही आपको आके परागण करवाना पड़ता है, क्योंकि जो parwal ki kheti होती है खुद से ही आपको परागण करवाना पड़ता है। इस पौधे का कोई पर्टिकुलरली पॉलिनेटर नहीं होता है। सो अब बात करेंगे कि जो मादा और नर पौधा है उसको आप कैसे पहचानें। सिंपल सा ट्रिक है। एक होता है कि आप पुष्प देख के ही पहचान सकते हैं। जैसे आप देख सक रहे हैं ये मादा फ्लावर है। मादा फ्लावर में हमेशा फ्रूटिंग होती है, ना कि नर फ्लावर में होती है। ये सारे आपके मादा फ्लावर है। दूसरा होता है, मैं आपको आसान सा तरीका बताती हूँ। इसके जो पत्ते होते हैं ना, उसको देख के भी आप थोड़ा बहुत पहचान सकते हैं कि ये नर पौधा है और ये मादा पौधा है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं जो दोनों पत्ते हैं, इसका आप शेप देखिए, इसका जो आकार है वो आप देख सकते हैं। जो नर पौधा है उसका जो पत्ते का आकार है थोड़ा सा गोल में है और जो मादा पौधा है वो थोड़ा सा नुकीला टाइप का, लंबे टाइप में है। parwal की अच्छी पैदावार लेने के लिए खाद की बात करें तो 90 से 100 केजी नाइट्रोजन, 60 से 70 केजी फास्फोरस और आपका 40 से 50 केजी पोटाश खाद एक हेक्टेयर में डालना चाहिए। परवल के खेत में कीट और खरपतवार का नियंत्रण करने के लिए मचान विधि सबसे अच्छी मानी जाती है। इस तरीके से बेड में लगाने से क्या होता है कि आप भी कोई भी इंसेक्टिसाइड या हर्बिसाइड का स्प्रे करने से डायरेक्ट आपका पौधा मर जाएगा या मर जाता है।
मचान विधि से आपका निराई गुराई आप आसानी से कर सकते हैं, कोई भी इंसेक्टिसाइड हर्बिसाइड का स्प्रे आसानी से कर सकते हैं। खाद देने में सुविधा होती है, हार्वेस्ट करने में भी सुविधा होती है।
एंड आपका जो पैदावार होता है वो आपका दुगना मिलता है। प्लांट का जो हेल्थ होता है और फ्रूट की क्वालिटी बहुत अच्छी मिलती है। इसमें भी बहुत अच्छी पैदावार आप देख सकते हैं और क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। बट मचान विधि में आपका हर चीज़ सुविधा में आ जाता है। ये जो आप घास देख रहे हैं, मचान विधि में आप आसानी से इसका निराई गुराई कर सकते हैं। बट इसमें क्या हो जाता है ना, आप पौधे को भी तोड़ सकते हैं। देखिए कितनी ज़्यादा घास हो गई है, इसको निकाल पाना बहुत मुश्किल होता है। अगर मचान विधि होती कुर्फी की मदद से या खींच के आप आसानी से इसको निकाल सकते हैं।
परवल के खेत में कटाई छटाई करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि पुराने ब्रांच में कभी फल नहीं आते। ग्रोइंग सीज़न से पहले सितंबर से अक्टूबर के महीने में परवल के खेत में कटाई छटाई कर लेना चाहिए। जितने पुराने सूखे ब्रांच होते हैं उनको हटा देना चाहिए क्योंकि पुराने ब्रांच में कभी फल नहीं लगता और फल लगते भी है तो उसका आकार बहुत छोटा होता है। हमेशा फल नए ब्रांचेस में लगते हैं। देखिए जैसे ये नए ब्रांचेस है, इसमें फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा होती है एंड फ्रूटिंग भी बहुत ज़्यादा होती है।
सो यहाँ पे आप देख सकते हैं वाइट वाइट जो छोटे छोटे फूल दिख रहे हैं, एक्चुअली में परवल के फूल है। परवल का जो फूल होता है वाइट कलर का होता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रूटिंग भी बहुत ज़्यादा हुई है। तो इस तरीके से कटाई छटाई करने से यही बेनिफिट होता है, नए नए ब्रांच में नई नई फ्लावरिंग एंड फ्रूटिंग होती है।
परवल के खेत में इंसेक्ट की बात करें तो रेड पंपकिन बीटल का अटैक बहुत ज़्यादा होता है। ये फूल को खा के आपको फ्रूटिंग होने नहीं देती है। ये जो आप बीटल देख रहे हैं ऑरेंज कलर का, इसी को रेड पंपकिन बीटल कहा जाता है।
सो हे दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी, कोई नई जानकारी मिली तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। Bye bye.